ज्यादा लोगों के घायल होने की भी खबर है उडिशा की कटक में ट्रक की चपेट में आने से एक साइकल सवार लड़की की मौत हो गई हाथसे से पहले वो लड़की सड़क किनारे अपनी साइकल चलाती दिखी तब ही पीछे से आएक ट्रक ने उसे टकर मारी इस टकर के बाद साइकल सवार लड़की लड़क खडाने लगी और ट्रक की चपेट में आ गई इस हाथसे के बाद पुलिस ने आरोपी ट्रक ट्राइवर को पकड़ दिया मद्यपृदेश के इन दौर में राशन माफिया के पांच अवैद मकानों को प्रशासन ने ड़ा दिया शिवराज सरकार के आदेश पर वहाँ पिछले कई दिनों से माफिया औ दूसरे बदमाशों के खलाफ कारवाई की जा रही है और इसी कड़ी में प्रशासन ने सरकारी राशन में हेरा फेरी करने के आरोप में पसे भरत देव और शाम देव के खलाफ अभियान चलाया जिसके तहएद शहर के दो अलग-अलग अलाकों में मौजूद इनके अवैद मकानों को दौस्त कर दिया गया कारवाई की जो तस्वीरें सामने आई उनमें एक तस्वीर में खुदाई करने वाली मशीन अवैद मकान को गिर आती दिखी जिसकी वज़े से वहां धूल का गुबार चा गया नगर निगम की इस कारवाई की वज़े से महां लोगों की भीड जमा हो गई जिससे देखते हुए वहां पुलिस के जवानों को थैनात कर दिया गया ताकि हंगामा होने पर हालात से निप्टा जा सके आनरप्रदेश के विशाका पटन में एक फाक्टरी में भीशुन आग लग गई आग में देखते ही देखते पूरी फाक्टरी को अपनी चपेट मिले लिया मौकी पर दमकल की पांच गाडियां आग बुझाने में जुटी रही कुछ घंटे की मशक्कत के बाद आग बुझा ली गई लेकिन तब तक पूरी फाक्टरी चलकर राख हो जुटी महराज की विवन्टी में गोदाम में भीशुन आग लग गई आग की सूशना पर दमकल की गाडियां मौके पर पहुँची और आग बुझाने में जुट गई गोदाम में आग लगने की वज़ा कब फिलहाल पता नहीं चल पाया है ड्रग्स तसकरी से जुड़े मामले में अब NCB के रेडार पर अंडर वर्ल डॉन दाओद इबराहिम के ड्रग्स धंदे का पार्टनर मिनी दाओद और कैलाश राजपूत है न्यूस एटीन के दिवाकर सिंग की रिपोर्ट है कि दाओद इबराहिम के भाई अनीस इबराहिम के करीबी आरिफ भुजवाला से पूछताश में कैलाश राजपूत का नाम सामने आया जिसके बाद NCB मिनी दाओद पर शिकंजा कसने की तैयारी में खबर है कि F.I.R. में Narcotic Control Bureau कैलाश राजपूत का नाम भी शामिल करेगा और उसे समझ भेजने की भी तैयारी है पताए तो ये भी जा रहा है कि लंदन में बैठे कैलाश राजपूत को फखड़ने के लिए इंटरपोल की मदद ली जा सकती आरिफ भुजवाला ने पूश्टाश में बताया कि वो जनवरी 2020 से अब तक ड्रग्स डील के सिलसिले में दो बार दुबई में कैलाश राजपूत से मिल चुका है आरिफ ने ये भी जानकारी दी कि मुंबई के डोंगरी की ड्रग्स फैक्टरी में रोजाना करीब 80 लाख रुपे की ड्रग्स अप्लाई होते है